बच्चों हम बात करें थे कक्साच्य की इत्यास पाटे पुस्तक जिसके 6 अज्जाई हमने पूर्ण कर लिये थे वहीं इस अज्जाई में हम बात करेंगे जो एक बहुत बड़ा समराज्य है जिसका नाम है मोरिय समराज्य कोशना कर देते हैं तो इस अज्जाय में और इस भाग में हम सर परतम बात करेंगे जो मौरिय समराजी है और जिसके सबसे प्रता पिसासा के समराट असोक इनके बारे में वहीं बच्चों हमने इसके पिसले अज्जाय में बात किती बोध धर्म, जैन धर्म, उपनिश्दों और आसरम व्यवस्ता के बारे में तो शुरू करते हैं बच्चों मौरिय समराजी समराट असोक सबसे पहले बच्चों एक कहानी है जिसमें रोसन नाम की एक बाली का होती है इसको दादा जी के दवारा कड़क नोट मिलते हैं अब बच्चों कड़क नोट से इस बच्ची क एक कार्य करना था जो CD लाने के लिए इसको ये नोट मिलेते वहीं इसके मन में क्या था कि ये कड़क नोटों को देखना और चूपकर महसुस करना भी चाती थी और साथ में इसके दूसरा कार्य यह होता था कि उसी नोट से इसको क्या लेके आनिये सीडी लेके आनिये तो चो बहुत तरब इसने देखा कि जो छोटे छोटे शेर हैं यह चित्रित किये गए हैं इन नोटों के उपर तो इस बच्ची ने विचार किया कि आखिर यहां पर शेर क्यों बने गए हैं इस नोट के उपर तो इन नोटों के उपर जो शेर के चित्र चित्रित किये गए हैं उन चित्रों को कहां से लिया गया है और उन चित्रों का क्या इतियास है उनका क्या महत्व है इन सभी के बारे में हम इस अज्जाई में बात तो बात करते हैं बचों एक बहुत बढ़ा समराज है है अब इसमें देखते हैं कि बचों जो सार-nats में मात्माव पर दे रहे हैं बचों सारनात में दे रहे हैं सारनात का इस्तम्द देखें बचों हम जिन सेरों के चित्र रुपियों और पैसों पर छपे वे देखते हैं उनका क्या है बचों एक लंबा इत्यास है इनको इत्यास में किसी ना किसी इस्तान विशेश पर इनका दर्ज किया ग एक विसाल इस्तंब के उपर इस्तापित किया गया देखे बच्छों यह जो पत्तर है यह इस्तंब है और इसके उपर यह जो सेरों के चित्र और मूर्तिया है इनको यहां पर इस्तापित किया गया है विसाल पत्तरों को काट कर इसको आप इस डाइगराम में आसानी से देख सकते हैं इत्यास के महान सासक जो असोख हैं उसके निर्देशों पर क्या हुआ इनके जैसे कई इस्तंब और पत्थरों पर अभी लेक उत्केन किये गए तो बचों यहां पर एक सब्द आया है अभी लेक इसके बारे में हमने पहले भी बात कि थी कि किसी भी सासक वर्ग या फिर धनी वर्ग होता था उसके द्वारा पत्तर या पिर कोई भी कटोर सते है उसके ऊपर खुदवा कर किसी भी चीज को उत्केनित करवा कर लिख्वाना क्या कहलाता है अभी लेक कहलाता है तो सम्राट जो असोख हैं, जो मौरिय सम्राजी के सबसे प्रतपी सासक हैं इनक कि Debat शेलिए दोरा बोज से स्वर और अभी लेकों को पत्थरों पर पर क्या किया गया था उत्करणित पर यह करवाया गया कि अब देगे चैनल मोरजय शत्र सम्वस्थ ईक सब्सक्न एक राज्य और दूसरा सब्सक्न सम्वस्थ सम्वस्थ सब्सक्राज्य देए राज्य से बहुत बड़ा होता है इसका शैत्रपल की द्रिष्टी से विस्तार देखें तो वो राज्य से कई गुना अधिक होता है सबसे पहली बात सामराज्य में कर संग्रहन के लिए बड़ी संक्या में समराट को अधिकारियों की आवशक्ता रहती है वहीं बात करें रज जी की तो रज जी का क्या होता है शेत्रपल छोटा होता है इसलिए वहां पर अधिक संक्या में किसी भी परकार के जो विशेस अधिकारी हैं उनकी आवस्यक्ता समराट को नहीं रहती वहीं आगे देखें बचों इन समराजियों की रक्षा के लिए समराट को क्या होगी बचों जो बड़ी बड़ी सेना हैं उनकी जरूरत पड़ेगी ताकि इस समराजियों को किसी भी अन्य सक्ति के द्वार रख्या नहीं हो नुकसान नहीं हो वहीं बचों बात करेंगे राजियों की तो राजियों में किसी भी परकार की बड़ी सेना का रखना इस समय तक आवस्यक्त नहीं समझा जाता था क्योंकि राज्य का शेत्रपल नहीं छोटा होता था इसलिए बड़ी सेनाओं को रखने क उनके दादा थे बच्चों चंद्रगुप्त मौरिये इन्होंने लगबग तेभी सो वर्ष पूर में इस समराजी के इस्तापना की थी अर्थात जो मौरिये समराजी है उसके संस्तापक की बात की जाए तो संस्तापक कोन है बच्चों चंद्रगुप्त मौरिये और चंद्र इससे क्या है कि मोर्य सम्राजी आज भी अपना महत्वे इस्तापित रख रहा है देखे बचों चाने के या फिर इनका दूसरा नाम था कोटी लिए नामक एक व्यक्ति था इसने क्या किया बचों मोर्य सम्राजी की इस्तापना में जो चंद्रगुप्त मोर्य जो संस्तापक ह इनकी बहुती अधिक साइथा की थी किनों ने चानिक की नामक व्यक्ति ने ये एक बहुत बड़े विद्वान थे और इनों ने मोरी समराजी की इस्तापना के लिए किस की साइथा की चंदरगुत मोरी की साइथा की अब चानिक किया नहीं क्या क्या एक पुस्तक लिकिया है और इस पुस्तक का नाम है बचो अर्थ सास्तर है इस पुस्तक का नाम है बचो अर्थ सास्तर है लेकिन अर्थ सास्तर नामक जो विसे है जिसमें धन से सम्मंदित जो अधानाएं है उनका अध्यन क्या जाता है उन से इस पुस्तक का किसी भी परकार का सम्मंद नहीं है इसका नाम अर्थसास्तर है लेकिन बचों इस अर्थसास्तर नामक पुस्तक का जो विस्तक है वो है राजनिती अर्थात ये राजनितिक जो विस्यों पर आधारित क्या है पुस्तक है और इसी से समंदित जो कई विचार इस पुस्तक में मिलते हैं अब आपसे पूचा जा सकता है कि चानक के की पुस्तक का नाम क्या है और उस पुस्तक का जो विशे है अर्था किस पर आधारीत है ये पुछा जा सकता है तो हम बदाएंगे कि अर्थ सास्तर उनकी पुस्तक का नाम है लेकिन जो अर्थ सास्तर है वो राजनितिक विश्यों के उपर आदारित पुस्तक है अब देखें इसके जो मुख्य नगर है वो है पाटली पुत्र उजेन और तक्सिला ये मुख्य नगर है अर्थात जो मुख्य समराजी की राजदानी की बात करें तो वो है बच्छों पाटली पुत्र तक्सिला उत्तर पसिम और मज्दे एशिया के लिए जो आने जाने के मुख्य मार्ग पर इस्तित नगर था कौन सा था तक्सिला इसलिए इस नगर का क्या था अच्छ अच्छे है वहां पर इस्तित है वहीं उज्जेन की बात करें तो उज्जेन एक नदी के किनार है और इस नदी का नाम है बच्छों शिप्रा नदी यह आपके लिए अलग से जानकर ये इसको ज्यान में रखें आप कि जो मज्दी पर्देश वरत्मान है वहां पर यह नग पर इस्तित नगर है इन नगरों में व्यापारी वरग रहते थे सरकारी अधिकारी रहते थे और शिल्पकार वरग इसमें रहते थे तो इन नगरों के अध्यन करने समय पता चलता है कि इन नगरों में कौन-कौन से वरग रहते थे और इनका किस परकार का कारिये इनको दिय बब्रस न गया था और इनकी काँ पर अवस्थति थे मौर्श अम्राजी के बहुत बड़े सित्रों में किसानों और पशुपालकों के गाओंबसे वे थे अर्थ गाओं में बच्छों कौनने किसान और पशुपालक ही होंगे मध्य भारत का अधिकांस इस सांगली था जहां पर लोगों के द्वारा क्या किया जाता था जंगलों में हमने देखा था कि खाद्य संग्रहन और आखेटक क्रियाएं क्या रहती है लोगों के द्वारा की जाने वाली मुख्य क्रियाएं रहती है खाद्य संग्रहन और आखेटक इन्हीं के द्वारा ये लोग क्या करते हैं अपना जीवन चलाते हैं और अपनी आज जीवी का चलाते हैं मौरी शमराजी के अलग-अलग शत्रों में लोगों के द्वारा बिन-बिन बासाईं बोली जाती थी ये लोग अलग-अलग परकार का बोजन करते और बिन-बिन पोसां के पहनते थे अर्थात यहां पे देखें तो मोरी समराजी को जो विबिन भाग है उनमें विबिन परकार की जो विबिन ताएं है वो देखने को मिल रही है चाहिए वो पहनावाई को लेके हो चाहिए वो खान पान को लेके हो चाहिए वो भासा के आदार पर हो तो इन शबी बिंदों के आदार पर हम देखते हैं कि मौर्य सामराज्य कर इतना विस्तार था इतना फेला हुआ था कि बासा बोजन और जो पहनावा है इसके आदार पर भी विबिन परकार की बिनताईं यहां पर देखने को मिलती है अब देखें बचों एक आयता सब्द मौर्य वंस तो यहां पर हम बात करेंगे कि यह वंस जो है इस सब्द का अतात पर यह क्या है और इसमें किस परकार से क्या होता है देखें बचों जब एक ही परिवार के कई सद्धिश्य अर्थात पिता जी का बेटा बेटे का बेटा फिर बेटे का बेटा जब यह सद्धिश्य एक के बाद एक क्या बनते हैं राजा बनते जाते हैं तो यह एक वंस से समंदित कहलाते हैं अर्थान एक ही परिवार के सभी सदीशें आने वाली पीडी के सदीशें वह क्या बनते जाएंगे राजा बनते जाएंगे तो यह क्या कहलाएगा वंस क्या जैसे मौरी वंस की बात करें तो मौरी वंस के संस्ता पक्षण वो है बचों यहांपर चंदरगुप्त मोर्य चंदरगुप्त मोर्य यहांपर संस्ता पके और चंदरगुप्त मोर्य का पुत्रे बचों बिंदू सार बिंदू सार का पुत्रे बचों असोक जो इत्यास में सबसे प्रतापी और महतपुण सासक वा था जिसने मोर्य शामराजी को इतने सक्तिसाली रूप से इस्तापित किया कि यह आज भी हमारे लिए क्या है सबसे महतपुण है तो बचों इस भाग में हमने देखा कि जो एक राजजी से कई गुना शेत्रों में फेला हुआ एक समराजी है जिसका नाम है मोर्य समराजी और इस मोर्य समराजी के इस्तापना करने वाले का नाम है चंद्रगुप्त मोर्य इस इस्तापना में इनके साइता किती चाने के नाम के एक व्यक्ति ने विद्वाने जिनके पुस्तक का नाम था बच्चों अर्थसास्तर जो राजनेतिक वीशियों पर आदरित पुस्तक थी और चंद्रुपत मोर्य का पुत्र है बिंदुसार और बिंदुसार का पुत्र है समराठ असोग वहीं बचों हम अगले भाग में बात करेंगे जो ये मोर्य समरज है इसके प्रशाषन में और किस परकार से इतने बड़े जो समरज है इसको चलाय जाता था इसका परशाशन नियंतरित किया जाता था उन शबी के बारे में तब तक के लिए धन्यवाद